आज हम बनाएँगे स्पेशल ठंडाई। बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। दूध और बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स के साथ ये ठंडाई बनती है और आप इसे किसी भी पार्टी के लिए बना सकते हो या फिर घर में कोई मेहमान आने वाले हो, उनके लिए भी आप ये ठंडाई बनाइए। सब बहुत खुश हो जाएँगे। हाय एवरीवन, मैं हूँ Deepali. Welcome to my channel the pure veg kitchen. तो चलिए फिर बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ठंडाई बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट्स को सोक करेंगे। एक चौथाई कप बादाम लेने हैं और एक चौथाई कप हम इसमें काजू डाल देंगे। एक चौथाई कप पिस्ता और एक चौथाई कप मखाना ऐड कर देना है। बादाम, काजू, पिस्ता और मखाना की क्वांटिटी सेम रहेगी। अब हम इसमें पाँच से छः हरी इलायची डाल देंगे। एक टीस्पून काली मिर्च डाल दे और दो टीस्पून इसमें खसखस डाल देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और एक चम्मच हम इसमें गोल्डन किशमिश मिला देंगे। एक गुलाब की फ्रेश पंखुड़ियाँ मिला देंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब हम इसमें पानी मिला देंगे। ड्राई फ्रूट्स सोक हो जाएँगे, उतना ही पानी हमें इसमें मिला देना है। लगभग एक कप के करीब पानी मिला देना है और दो से तीन घंटे तक हम इसे सोक होने के लिए छोड़ देंगे। दो तीन घंटे बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। अभी आप देख सकते हो काजू और बादाम फूल के तैयार हो गए हैं और ड्राई फ्रूट्स हमारे अच्छे से सोक हो गए हैं। तो अब हम इसे एक ब्लेंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं और ये जो खसखस वाला पानी बच गया है तो हम इसे छान लेंगे और खसखस को हम सेपरेट कर देते हैं। छलनी की मदद से हमें इसे छान लेना है। ये खसखस को हम ब्लेंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं और जो पानी बच गया था वो थोड़ा थोड़ा सा हम इसमें मिलाते जाएँगे और इसका हमें एक स्मूथ पेस्ट बना देना है। ये देखिए, इस तरीके से हमें ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट बना के तैयार कर लेना है और ठंडाई का फ्लेवर और एनहांस करने के लिए हम इसमें एक टेबल स्पून सौंफ ऐड कर देंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें केसर के धागे मिला देंगे। थोड़ा सा हम इसमें दूध मिला देते हैं और एक बार मिक्सी में फिर से इसे पीस लेना है। ये देखिए, इस तरीके से पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। एक बाउल में हमें दूध लेना है। ये उबाल के फ्रिज में ठंडा किया हुआ दूध है। टोटल एक लीटर दूध का यूज़ करेंगे। अब हम इसमें चार टेबलस्पून पिसी हुई चीनी मिला देते हैं। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो, पर एक लीटर दूध के हिसाब से चार टेबलस्पून चीनी परफेक्ट है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि चीनी दूध में घुल जाए और अब हम इसमें चार टेबलस्पून ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट मिला देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा करके दूध मिला देना है और ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट मिला देना है। सब कुछ आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगा। अब मैं इसमें और दो से तीन टेबलस्पून ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट मिला रही हूँ। टोटल हमने एक लीटर दूध का यूज़ किया है और ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट हमने इसमें ऐड कर दिया है। लास्ट में कुछ इस तरीके से ये ठंडाई बन के तैयार हो जाएगी।
बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और डिलीशियस ये ठंडाई का ड्रिंक बनके तैयार हो जाता है। ऊपर से थोड़े से केसर के धागे और रोज़ पेटल से इसे सजा देंगे। फिर चाहे कोई पार्टी हो या मेहमान आने वाले हो, सब आपकी बेहद तारीफ़ करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।